हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है आपके सामने जो कि I I T J mains 2023 में आ चुका है। इस क्वेश्चन में एक फंक्शन दे रखा है which is equal to the maximum of. अब इसके अंदर आपको तीन फंक्शंस दे रखी हैं। इन तीनों में से जो मैक्सिमम है वो है आपके पास f(x, और इंटरवल दे रखा है आपको ज़ीरो से लेकर टू तक का। अब यहाँ पर आपसे दो चीज़ें पूछी गई हैं। एक तो कहा है m क्या है, number of points in a close interval zero to two, zero से टू के बीच में m ऐसे पॉइंट्स हैं जिस पर ये वाला जो फंक्शन है ये कंटिन्यूस नहीं है, आपको वो पहचानना है पॉइंट्स और काउंट करने हैं टोटल कितने हैं। ऐसे ही कहा है कि ये जो ओपन इंटरवल है ज़ीरो से टू पे, इसके बीच में जितने भी नंबर ऑफ पॉइंट्स हैं जिस पर फंक्शन differentiable नहीं है आपको वो भी पहचानने हैं और पहचान के काउंट करके बताने हैं और वो एन होंगे आपके। तो फिर उनकी वैल्यूज़ को यहाँ पुट करके सॉल्व करना है आपने। आंसर थ्री आएगा, वो पहले ही लिख दिया मैंने। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले तो f(x फाइंड करना है, पहला काम ही आपका है f(x फाइंड करने का। अब क्योंकि f(x इन तीनों के कंट्रीब्यूशन से बना हुआ है तो पहले हम ये वाला जो फंक्शन है इसका नाम दे देते हैं ए एक्स। अभी के लिए हमने नाम दे दिया इसका ए एक्स, जो कि है वन प्लस एक्स प्लस ये। अब इसको मैं पीस वाइज फंक्शन में चेंज कर देता हूँ। मेरे पास इंटरवल है ज़ीरो से लेकर टू तक का, तो पहला लेता हूँ कि x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी हो लेकिन वन से क्या है छोटी। X की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी, ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी और वन से छोटी, अगर इसके बीच की कोई वैल्यू अगर मैं इसमें पुट करता हूँ तो मुझे क्या आंसर मिलता है ज़रा आप देखें। ठीक है, हम पुट तो इसके लिए करेंगे ना, तो यहाँ पर पुट करेंगे तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, तो मुझे सिर्फ क्या मिलेगा, मुझे सिर्फ वन प्लस एक्स मिलेगा। आप भी चेक करके देख लें एक बार। अगला केस है कि x की वैल्यू वन या वन से बड़ी है लेकिन टू से क्या है छोटी है। अगर इसके बीच की कोई वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो ये वन बन जाएगा और वन प्लस वन टू होगा, तो ये हमारे पास x प्लस टू होगा। ध्यान रहे इस पर नहीं पुट करेंगे क्योंकि इसके बीच की वैल्यू फिक्स नहीं है हमारे पास। तो क्या पुट करेंगे, यहाँ पर पुट कर सकते हैं, यहाँ कुछ भी पुट करो आंसर एक ही आ रहा है। अगला है हमारे पास x अगर हम टू के इक्वल रखें, अब ये फिक्स है तो ये दोनों जगह पुट कर सकते हैं, यहाँ पर टू टू फोर और ये फाइव हो गया। तो इस तरीके से हमने जो ए एक्स है ये वाला फंक्शन यहाँ पर बना लिया। अब हमारे बारे ये जो अगला है आपके पास टू प्लस एक्स, इसके लिए भी ऐसा ही करेंगे हम। तो इसका नाम हम बी एक्स रख लेते हैं, जो कि आपके पास कितना है टू प्लस एक्स। अब ऐसा ही इस फंक्शन के लिए भी करेंगे, पर इसके लिए चीज़ें आसान है तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसके लिए क्योंकि इसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन इन्वॉल्व नहीं है तो इसके लिए हम सीधे क्या करेंगे कि x की वैल्यू ज़ीरो से स्टार्ट करके लेके चलेंगे और कहाँ तक चलेगी, टू तक, ठीक है। तो ज़ीरो से लेकर टू तक क्यों लेंगे, ज़ीरो से लेकर वन और वन से लेकर टू लेना चाहो ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर सेम ही आएगा, यहाँ पर भी सेम आएगा, यहाँ पर भी सेम आएगा। तो ये तो टू प्लस एक्स ही रहेगा और x की वैल्यू टू पर ये कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। आप भी एक बार चेक कर लेना जो कैलकुलेशन की मैंने। अब तीसरा हमारे पास है सी एक्स, सी एक्स ये रहा, ज़रा देखें क्या है, x plus two greatest integer function of x. तो ये हमारे पास है, थोड़ा ऊपर करके लिख लेता हूँ, ये है x plus two greatest integer function of x. अब इसमें पहले तो लेंगे कि x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है लेकिन वन से लेस है, तो इसके बीच की कोई वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो खाली क्या बचेगा हमें, x ही मिलेगा, तो मैं x रख लेता हूँ। अगला है x की वैल्यू वन या वन से बड़ी है पर टू से छोटी है, इसके बीच की कोई वैल्यू अगर मैं यहाँ पुट करता हूँ तो ये वन हो जाएगा, वन को टू से मल्टीप्लाई किया टू, तो ये हमारे पास कितना आ गया, x प्लस टू। अगला x इक्वल टू टू, अब x इक्वल टू टू में अगर x इक्वल टू टू आप पुट करोगे तो यहाँ पर हर जगह पुट करना पड़ेगा क्योंकि फिक्स वैल्यू है, तो यहाँ पर टू पुट करोगे, यहाँ टू, तो ये टोटल सिक्स हो जाएगा आपका। तो अब आप देखें कि हमारे पास जो फंक्शन था f(x, ज़रा गौर से देखें, जो फंक्शन है f(x, ये एक्चुअल में इन तीनों का कॉम्बिनेशन है, मतलब इन तीनों के कॉम्बिनेशन में जो मैक्सिमम वैल्यू है आपको वो फाइंड आउट करनी है। तो इसके बाद कैसे करना है वो आप देखेंगे। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे तो f(x क्या है, अगर क्वेश्चन आपने ठीक से पढ़ा है तो आपने ऊपर देखा है कि आपके पास बेसिकली तीन इंटरवल्स बन रहे थे, एक zero less than equal to x less than one, एक ये बन रहा था इंटरवल, एक आपका बना ये बना था और तीसरा आपका ये बना है। तो f(x के लिए भी यही तीन इंटरवल होंगे। अब आपको क्या करना है, पहले ये देखें कि ज़ीरो से लेकर वन इंटरवल के बीच में, ज़रा इसको ठीक है नीचे कर लो, ज़ीरो से लेकर वन इंटरवल के बीच में ए एक्स में, बी एक्स में और सी एक्स में कौन सा फंक्शन जो है वो मैक्सिमम है। तो ये ऑब्वियस है कि जो टू प्लस एक्स है वो है मैक्सिमम, टू प्लस एक्स इस इंटरवल पे टू प्लस एक्स ही मैक्सिमम होगा। तो इसीलिए हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू प्लस एक्स, क्योंकि एफ एक्स मैक्सिमम ही टू प्लस एक्स है। अब आते हैं वन से लेकर टू इंटरवल के बीच में, वन से लेकर टू इंटरवल में ए एक्स के पास है एक्स प्लस टू, जो आपका बी एक्स है वो वन से लेकर टू यहीं पर आ जा रहा है, तो वो कितना है आपका टू प्लस एक्स ही है, और इसमें भी टू प्लस एक्स है, तो सिंपल सी बात है टू प्लस एक्स लिखो या एक्स प्लस टू एक ही बात है, तो मैंने लिख दिया। अब आते हैं एक्स इक्वल टू टू के लिए। एक्स इक्वल टू टू पे यहाँ सिक्स है, यहाँ फोर है, यहाँ फाइव है, तो ये मैक्सिमम दे रहा है, तो ये वाला एक्सेप्ट करेंगे हम, सिक्स हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो अब आप देखने, देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर f(x आ गया है। इसको थोड़ा सा और फिर से हम रीजनरेट करते हैं, दोबारा से बनाते हैं। तो ज़ीरो से वन के बीच में भी यही है, वन से टू के बीच में भी यही है। तो आप सीधे तौर पे लिखें कि x की वैल्यू ज़ीरो से लेकर टू तक में आपके पास क्या है, x प्लस टू, और जब x की वैल्यू आपके पास टू हो जाती है तो f(x कितना हो जा रहा है आपका, सिक्स हो जा रहा है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं कि हमने फाइनली f(x को यहाँ पर जनरेट कर लिया है। ठीक हो गया। अब यहाँ पर आपसे क्या कहा है, अब आपसे ये पूछा है कि अब आपको ये बताना है कि फंक्शन, ये जो फंक्शन है कितने पॉइंट्स पर जो है डिसकंटिन्यूस है, या कितने पॉइंट्स पर ये जो है नॉन differentiable है, आपको वो काउंट करना है। तो दो तरीके हैं, एक या तो आप ग्राफ की मदद से कर लें काम, और दूसरा जो आपने कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में जो तरीका पढ़ा हुआ है। तो अगर हम कंटिन्यूटी चेक करते हैं तो ज़ीरो से लेकर टू के बीच में ये ऑलवेज कंटिन्यूस है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ टू पे चेक करना है। अब टू पे अगर चेक करेंगे तो आप पे देखें कि एक बार आप क्या चेक करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करेंगे, limit x tends to two minus. तो अब आप देखें limit x tends to two minus, two minus में आप ये वाला फंक्शन लेंगे तो ये x प्लस टू, तो कितना आंसर आ रहा है, फोर आ रहा है। और फंक्शन की value at x equal to two कितनी है, सिक्स है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट इतना इतना आ रहा है और फंक्शन की value at x equal to two कितना आ रहा है, सिक्स। ये दोनों इक्वल नहीं है, राइट हैंड लिमिट तो यहाँ पुट नहीं कर सकते। ये दोनों क्या हो रहे हैं आपके, इक्वल नहीं आ रहे हैं। तो इस केस में हम कहेंगे कि ये जो फंक्शन है f(x, ये x इक्वल टू टू पे ये डिसकंटिन्यूस है। तो सिर्फ एक ही पॉइंट ऐसा है जिस पे ये डिसकंटिन्यूस है, रेस्ट ऑफ द पॉइंट्स जो भी ज़ीरो से लेके टू के बीच में होंगे उसके लिए कंटिन्यूस होगा, क्योंकि ज़ीरो से लेके टू के बीच में ये ऑलवेज पॉलिनोमियल है, तो इसीलिए उस पर कंटिन्यूस है। तो एक ही पॉइंट आपका डिसकंटिन्यूटी वाला मिल गया। अब हम आते हैं डिफरेंशिएबिलिटी वाला। अब हम बात करेंगे डिफरेंशिएबिलिटी के लिए, लेकिन डिफरेंशिएबिलिटी के लिए गौर करें, आपको इंटरवल ज़ीरो से टू दे रखा है। ज़ीरो से टू का मतलब ना तो आप ज़ीरो को एक्सेप्ट करेंगे ना ही टू को एक्सेप्ट करेंगे।
तो ज़ीरो से लेके टू के बीच में आपके पास सिर्फ और सिर्फ यही एक फंक्शन है। ज़ीरो से लेके टू के बीच में सिर्फ आपको कौन सा फंक्शन लेना है, एक्स प्लस टू। और क्योंकि ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन है तो ज़ीरो से टू के बीच में ये ऑलवेज आपका क्या होगा, differentiable होगा। आप चाहो तो जो डिफरेंशिएबिलिटी का तरीका है उस डिफरेंशिएबिलिटी वाले तरीके से भी चेक कर सकते हो। तो इसका सीधा सा मतलब हो गया कि इस ओपन इंटरवल में ये जो फंक्शन है वो कभी भी नॉन differentiable नहीं बन रहा है। तो इसका सीधा सा मतलब है इस इंटरवल में नंबर ऑफ पॉइंट्स जहां पर फंक्शन differentiable है वो ज़ीरो है, तो एन यहां पर ज़ीरो है। और ज़ीरो से लेके टू के बीच में नंबर ऑफ पॉइंट जहां पर फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है उसको नाम दिया है m। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया सिर्फ एक ही पॉइंट ऐसा है जिस पे फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, तो m की वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। इन दोनों को यहाँ पर पुट करो, सॉल्व करो, तो देखो आपके पास आंसर कितना आ रहा है, थ्री। और इस तरीके से बच्चों ये वाला क्वेश्चन हमने यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है।